हेई गाइज मैंने नोटिस कर रहा है कि जो लाक्मी का लाइनर है उस सब के पास होता है और बहुत एजीली मिल भी जाता है तो मैं हुशा गोन और मैं आज आपको बताऊंगी कि आप कैसे उस आईलाइनर को यूज करके एक मोटा विंग आईलाइनर बना सकते हैं साथ ही मैं बताऊंगी एक ऐसी ट्रिक जिसको यूज करके आप दोनों आखों में बिलकुल बराबर विंग आईलाइनर लगा सकते हैं और ये आईलाइनर ना चोटा लगेगा ना पतला लगेगा बिलकुल एक सा लगेगा चली शुरुआत करते हैं आज की वीडियो से आईला से भी क्योंकि वान में अगर एक्सेस प्रड़क्ट लगा रहे गया तो वो आपके आईलाइनर को बर्बात कर सकता है अब मैं आपको बताती हूँ एक ट्रिक जिसमें आप मिरर को सामरे ना रखके ऊपर क्यों रखें ताकि आप अपनी लोड लाश लाइन को अच्छे से द की वाज़े से आपके दोनों आखों का लाइनर बराबर लगेगा अपने आई शाड़ो को लाइन मानके मैं आई लाइनर की मदद से तीन डॉट्स बना रही हूँ जिसको मैं बाद में जोइन कर लो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे लाइनर में जादा प्रोड़क्ट नही जैसे ही मैं इनको मिला रही हूँ एक खुबसूरत सविंग बनना स्टार्ट हो गया है और अब बस हमें इसे फिल करना है चोटे-चोटे स्टोक लीजे और धीरे-धीरे लगाईए और अगर आप एक बिगनर हो तो डेफिनिटी थोड़ा टाइम लेके बनाईए बट उससे आपका में लाइनर बहुत खुबसूरत बनेगा तो अब बस इनकोर्णर में लगाना रहे गया है वो मैं लगा लेती हूँ लेकिन एक बात का जरूर धियान रखे इनकोर्णर में लगाते समय अगर आप दुबारा प्रोड़क्त ले रहे हैं तो उसे वाइप करना एक जैसा लगएगा साथ ही आप देख सकते हो कि सामने से हमारा लाइनर दोनों आखा में बिल्कुल बराबर लगा है ना पतला ना छोटा ना बड़ा बिल्कुल एक सा तो हो गई में रेडी एक विंग लाइनर और बोल लिप्स्टिक लगा के आप बिल्कुल पार्ती अगर आप भी चाहें तो आप भी अपने लिए ऐसे खूब सुरत से लेंगे फ्लायरोब.com से रेंट पे ले सकते हैं अगर आपको यह लाइनर वीडियो पसंद आया हो और आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए और बी ऐसे लाइनर वीडियो लेकर आँ तो प्लीस इस वीडि आपके हैं है है